Welcome to our channel. आज बात करने वाले हैं gen-V सीरीज का रिव्यू करने वाले इस वीडियो में, और हम अपना पर्सनल ओपिनियन भी शेयर करेंगे। इस शो को देखने के बाद कैसा लगा मुझे वो भी आपके साथ बताएंगे, और क्या नया ऑडियंस डायरेक्टली इस शो को देख सकता है या नहीं यह भी आपके साथ हम बताएंगे, और साथ में कैसे homelander अब मर सकता है उसका एक थ्योरी है वो भी आपको हम बताएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। और जिस तरह से इसका जो स्टोरी चलता है वो काफ़ी देखने में मज़ा आता है, और जो ये प्रोडक्शन और बैकग्राउंड स्कोर जो है काफ़ी एकदम मज़ा लगता है देखने में, इसमें कोई कमी नहीं रखा गया है। और ये जैसे कि आपको पता है the boys universe से ही बिलोंग करता है ये शो, और जो नए ऑडियंस है जो उनके लिए थोड़ा इशू आ सकता है, क्योंकि ये आपको थोड़े जो रेफरेंसेस देखने को मिलते हैं the boys के, उसके कारण आपको थोड़ी दिक्कत आ सकती है जो नए ऑडियंस है। और जो पुराने ऑडियंस है the boys को देख रखा है उन्हें कोई भी मेजर इशू नहीं आने वाले हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि कौन करेक्टर किस जगह पे है और क्या कर रहा है, वो सब समझ में आएगा उन्हें, जो कि पुराने ऑडियंस को। और ये जो इसमें है ये इशू नहीं होने वाला है ज़्यादा कुछ मेजर, जो नए ऑडियंस है इजीली देख सकते हैं इस शो को। एंड थोड़े बहुत इशू आएंगे जो कि the boys देख लेंगे तो उन्हें एकदम अच्छे से समझ में आएगा। अब मेरा ओपिनियन की बात करें तो मेरा ओपिनियन है एकदम शो देखने के बाद आपको खूब मजा आने वाला है, क्योंकि ये जब भी आप देखोगे एकदम ट्रीट से कम नहीं होने वाला है। और मैंने देखा है ये सारे एपिसोड देख लिया है और काफ़ी एकदम ब्रूटल सीन्स देखने को मिलता है। कभी-कभी ऐसा लगता है कि वो सर फोड़ने वाला सीन देखने के बाद मुझे तो हार्ट अटैक जैसा आ गया था, एकदम धक से लगा था दिल में, एकदम पूरा मुझे लगा था। लेकिन काफ़ी देखते वक्त मज़ा आया था मुझे। ब्लड शर्ट सीन एकदम देखने को मिला था, एकदम खून खराब है, अच्छे खासे हैं। पहले एपिसोड से ही शुरू हो जाता है एकदम एंड एपिसोड तक। एंड एपिसोड आता है तो आपको एकदम भरपूर एकदम मज़ा आने वाला है, क्योंकि एकदम ऑनेस्टली बताऊं कि एकदम ट्रीट से कम नहीं होने वाला है। एंड और जिस तरह से करेक्टर को इंट्रोड्यूस किया जाता है आपके सामने एकदम कनेक्टेड फील करते हो। मरी हो गया करेक्टर और गोल्डन बॉय है और उनके सर्कल फ्रेंड हो गए, वो आप उनसे एकदम कनेक्टेड फील करते हो। और अब स्पॉइलर होगा, इसलिए अगर देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं, नहीं तो आप छोड़ के यहीं से जा सकते हैं। तो चलिए हम इस थ्योरी की बात करने वाले, वाले हैं कि जो कि homelander कैसे मर सकता है। तो जिसके आप देखते हैं लास्ट एपिसोड के दौरान में बिली बुचर जो कि आप जो स्कूल जो है उसके नीचे कर्म जो कांड हुए हैं और जो वायरस बनाया गया है जो कि किसी भी सुपर को मार सकता है वो वायरस, इस वजह से वो किसी ना किसी तरह से बुचर को पता चल गया है एंड अब वो वायरस लेने पहुंच गया है वहां पे। एंड जैसे कि हम देखते हैं कि अब वो वायरस किसी जगह पे वहां से शिफ्ट कर गया गया है, जो कि वो आप देख के ही पता करिएगा। एंड जैसे कि वो वायरस लेकर अब वहां पे किसी तरह से पता चल गया एंड वायरस लेकर अब homelander को मारने जाने वाला है। अगर ये वीडियो पसंद है तो लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिए।
अब पप्पा करेंगे।